दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने आपको मनी एप्लीकेशन का यूसेज बताया है, मनी एप्लीकेशन का पूरा ओवरव्यू दिया है और ये एप्लीकेशन में जो प्रॉब्लम आप लोगों के साथ आ रही है उसका सोल्यूशन भी बताया है। तो जो लोग मनी एप्लीकेशन के बारे में डीप में जानते हैं स्किप कर सकते हैं, जो लोग नहीं जानते वीडियो में एंड तक बने रहे। Money application basically currency read करने के लिए एप्लीकेशन होता है, है ना। बहुत सारे लोग इसके बारे में जानते होंगे, लेकिन हाल फिलहाल में इसमें जो प्रॉब्लम हो रही है उसका ही सोल्यूशन बताया और क्या प्रॉब्लम हो रही है वो भी हमने बताया। तो सारी चीज़ें आज की वीडियो में क्लियर हो जाएगी। वीडियो को एंड तक जरूर देखें, चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को शेयर जरूर सभी के साथ करें, चैनल को वीडियो को लाइक जरूर करें। मैं हूं आपका दोस्त Jitu Raj. चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि unique videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना। तो दोस्तों, मनी एप्लीकेशन में जो प्रॉब्लम्स आ रही है उस पर हम लोग आज बात करने वाले हैं। सबसे पहले मैंने इसको रेडमी के फ़ोन में जो है इंस्टॉल किया है, है ना। तो हम लोग पहले देखेंगे कि क्या रेडमी के फ़ोन में कोई प्रॉब्लम आ रही है या फिर सिर्फ सैमसंग यूज़र को प्रॉब्लम आ रही है, है ना। बहुत सारे सैमसंग यूज़र परेशान हैं मनी एप्लीकेशन को लेकर, बहुत सारे जो है यहाँ पर फीडबैक्स आए हैं, है ना। तो हम लोग पहले इसे, इसे रेडमी के फ़ोन में जो है साइन इन करेंगे। देखिए रेडमी का फ़ोन है मेरे पास, है ना।
Money mobile note.
और मनी एप्लीकेशन मैंने प्ले स्टोर से खोल रखा है, कोई अपडेट भी नहीं आया है, करंट ही अपडेट है, यूज़ मतलब एप्लीकेशन ही है।
Open button.
ओपन करेंगे इसको हम यहीं से।
Money.
Please listen to the instructions carefully.
Money.
Instructions will be read out once in every three. Please give permission for my
Money. Allow money to take pictures and record video. Allow button.
आप ये इंस्ट्रक्शन अगर सुनना नहीं चाहते तो सिंपल बैक जेस्चर का परफॉर्म कर सकते हो या फिर बैक बटन का भी परफॉर्म कर सकते हो सीधे, है ना। तो ये सारे जो इंस्ट्रक्शन है वो एग्जिट हो जाएंगे, है ना। आप अपने अकॉर्डिंग जो है इसको सिलेक्ट कर सकते हो।
One minute. Stop record.
मैं यहाँ पर इसको अलाउ परमिशन करूँगा,
Allow money to take. Allow button. Allow money.
welcome to Money Applic
Money.
back करेंगे,
Money. Select language.
Language select करने के लिए बोलेगा,
To choose English, press on the
English language.
money.
Please confirm your impairment.
Money. Stop recording. Image.
Type 1 visual
Money.
Visual impairment यहाँ पर सर्च करें, सिलेक्ट करेंगे हम लोग,
To select visual impairment.
visual impairment.
Money.
Select for best
back करेंगे,
Money.
results. The banknote may be placed at a distance of approximately 5 to 7 inches in front of the rear camera.
Stop recording. Image. Windows screen recorder.
To navigate to
Money. Please scan.
ठीक है। तो यहाँ पर अब ये एप्लीकेशन सक्सेसफुली जो है साइन इन हो चुका है। अब यहाँ पर देखते हैं हम लोग, है ना, मनी को रिकग्नाइज करके करेंसी सामने लाते हैं। देखिए
Try again.
Please scan.
ये हम नोट को सामने पकड़ेंगे,
20.
Twenty rupees.
Please scan.
ठीक है, इसने पहचान लिया ट्वेंटी
20.
Twenty rupees.
rupees, ठीक है, ट्वेंटी रुपीज़ इसने पहचान लिया।
Please scan.
दूसरी दिखाते हैं,
Hundred rupees.
100.
ठीक है,
Please scan.
Hundred
हंड्रेड रुपीज़
100.
rupees.
भी इसने पहचान लिया। अब इसको वापस तीसरी दिखाते हैं,
Please scan. 200.
Two hundred rupees.
ठीक है, तो इसने सक्सेसफुली यहाँ पर पहचान लिया।
Please scan.
मतलब ये रेडमी के फ़ोन में तो बिल्कुल भी इसमें कोई भी समस्या नहीं है, है ना। बैक करेंगे हम यहाँ से।
Play Store. Open button.
अब हम सैमसंग के फ़ोन में देखेंगे,
Playbooks. Home screen. Page 1 of 3. Default page.
ये हमारे पास सैमसंग का फ़ोन है,
Priority. WhatsApp. Apps. Page 3 of 5. Search. Messages. 66 no. Messenger. Microsoft Swift Key Keyboard. Me- me- Meet. McAfee. Money.
ठीक है, ये मनी एप्लीकेशन है, इसको ओपन करेंगे हम लोग और इसको जैसे ओपन करेंगे तो आपको देखिए एरर सुनाई देगा,
Please enable TalkBack setting of mobile to proceed.
Please enable talkback setting of mobile to proceed. Go to settings. Please enable talkback setting of mobile to proceed. Go to settings.
ठीक है। ये कह रहा है please enable talkback setting to proceed, है ना। मतलब सैमसंग TalkBack को हमारा मनी एप्लीकेशन रिकग्नाइज ही नहीं कर रहा है। मतलब TalkBack तो ऑन है लेकिन उसको ये रिकग्नाइज ही नहीं कर रहा है। अब यहाँ पे देखिए
Please enable talk. Go to settings.
गो टू सेटिंग का बटन आ रहा है, सीधे हमें एक्सेसिबिलिटी में लेके जाएगा।
Accessibility. Navigate up.
यहाँ पर TalkBack ऑलरेडी ऑन है, है ना, ये देखिए,
Accessibility. Search. More. A new version is not now. Update. Recommended for you. Talkback.
है ना, TalkBack हमारा ऑन है।
Visibility and
बैक करेंगे यहाँ से, अब ये देखिए फिर से,
money.
Please enable TalkBack setting of mobile to proceed.
Please enable talkback setting of mobile to proceed. Go to settings.
अब इसका कहना ये है कि भाई आपके फ़ोन में TalkBack ऑन ही नहीं है, आप पहले TalkBack सेटिंग को अनेबल करो तब ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन में काम करेगा, है ना। मतलब सैमसंग TalkBack को ये फ़ोन रिकग्नाइज नहीं कर रहा है। तो अब इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको क्या होगा, है ना। सैमसंग यूज़र्स के साथ ही ये हो रहा है, है ना। हमने काफ़ी सारे डिवाइसेस देखे, उनमें तो ये प्रॉब्लम नहीं करा है। इवन रेडमी के डिवाइसेस भी देखे, मोटोरोला के डिवाइसेस भी देखे, उसमें ये बहुत अच्छे से जो है काम कर रहा है, एप्लीकेशन बहुत अच्छे से जो है चल रहा है। तो यहाँ पर क्या होगा कि आपको सिंपल करना ये है कि प्ले स्टोर में जाना है और आपके डिवाइस का मॉडल नंबर लिखना है और ये जो एरर आ रहा है वो आपको सिंपल पेस्ट कर देना है वहाँ पर, है ना।
Four minutes. Stop recording. Image.
और आपको आगे लिखना है only only for this problem, only for Samsung Samsung devices, बस इतना लिख दो, है ना। बाकी आप हिंदी में भी फीडबैक लिखोगे तो भी चलेगा, जो आपको लिखना है लिखो, लेकिन सिर्फ सैमसंग यूज़र के साथ ये प्रॉब्लम हो रही है, है ना। तो आप लोग जो है फीडबैक दो, जल्द ही जो है इस प्रॉब्लम का सॉर्ट आउट कर दिया जाएगा। लेकिन जब तक आप फीडबैक नहीं दोगे तब तक इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं आएगा। ये वीडियो हम बनाते भी इसीलिए है क्यों? क्योंकि आप लोग फीडबैक दोगे, हमारे एक अकेले से फीडबैक देने से ये सारी चीज़ें नहीं होती। जितने ज़्यादा फीडबैक जाएंगे उतनी ज़्यादा जल्दी प्रॉब्लम आपकी सॉर्ट आउट होगी। तो specially Samsung specially Samsung user जाके फीडबैक दीजिए और इस एप्लीकेशन का अच्छे से यूज़ कीजिए। काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है, अच्छे से काम करता है, है ना। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, ज़रूर सभी के साथ शेयर करेंगे। चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करेंगे। Telegram WhatsApp group about page में आप लोग जाके जुड़ सकते हो। फीमेल्स के लिए भी अलग से ग्रुप बनाए गए तो वो भी वहाँ पर जाके जुड़ सकते हैं। मैं मिलूंगा किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।